नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 assistant operator oblique head operator के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो कि जीके प्लस साइंस है। इस क्लास हमारी जो है क्लास नंबर 28 है, इसके पहले हमने 27 तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। देखो गाइस, हमने देखते देखते 27 तक पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है और आज हमारी 28 भी शुरू हो चुकी है। और अगर हमारी यही कोशिश अगर अंत तक जारी रही तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप सबको वर्दी मिल जाएगी। बुझी शमा भी जल सकती है, तूफान से कश्ती भी निकल सकती है। होके मायूस ना अपने इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। यहाँ पर आप देखो लिखा क्या गया कि बुझी शमा भी जल सकती है, तूफान से कश्ती भी निकल सकती है। होके मायूस यूं ना अपने इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। जो लोग कहते हैं ना कि मेरे किस्मत में होगा तो मिल जाएगा, माय डियर, किस्मत में होगा नहीं, किस्मत में लाया जाता है। अगर आपके अंदर हौसला है, अगर आपके अंदर जज्बा है, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये बात अपने दिमाग में रख लीजिएगा गाइस कि अगर आपके अंदर हौसला है और अगर आप अपने उस हौसले को डेफिनेटली ऊर्जा देते रहेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप सबको वर्दी मिल जाएगी, आप सबके सपने पूरे हो जाएंगे, आप सबके माँ बाप के सपने पूरे हो जाएंगे। आइए इसी आशा के साथ, इसी जोश के साथ बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। ये फ्रेंड्स, आज मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया है क्योंकि बच्चे कह रहे थे कि इंग्लिश में लिखिए, तो देखो टाइप करने में थोड़ी मुझे प्रॉब्लम ज़रूर हुई है, लेकिन मैंने सोचा कि थोड़ी प्रॉब्लम मैं सह सकता हूँ। तो देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने कि हुंड प्रपात जो है ये निर्मित है किस नदी पर। अब इसका आंसर बताएंगे, हुंड प्रपात किस नदी पर निर्मित है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई, जिनको भी देखना है वह इंग्लिश में देख सकते हैं, हालांकि मैं हिंदी में ही पढ़ूंगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि सुवर्ण रेखा या फिर स्वर्ण रेखा नदी पर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर आप देख लो कि किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात अवस्थित है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, आपके सामने इंग्लिश में भी लिखा गया है कि किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात अवस्थित है। On which river is the Shiv Samudram falls located. जो भी हमारे प्यारे भाई क्वेश्चन नंबर 22 का बता रहे हैं कावेरी, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए जो है मेरे प्यारे भाई ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात जो है ये किस नदी पर है। इसका आंसर देंगे कि भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जो है जोग प्रपात यह जो है किस नदी पर बना हुआ है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन। जिसने भी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर देंगे। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
देखो, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग जलप्रपात जो है ये किस नदी पर है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि शरावती नदी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है माय डियर फ्रेंड्स कि अमृत धारा जलप्रपात किस नदी पर है? अमृत धारा जलप्रपात किस नदी पर है? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या होगा, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, हसदो नदी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं हसदो नदी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा हसदो रिवर। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। कहने का मतलब है कि नियाग्रा जलप्रपात किस जलप्रपात को कहा जाता है। फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं चित्रकूट जलप्रपात, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा चित्रकूट फॉल्स। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चिल्का झील जहां स्थित है वो कहाँ है, यानी वेयर is Chilka झील, जो गाइस यहाँ पर आप देख लो, where is Chilka lake situated, कहने का मतलब है कि चिल्का झील जो है कहाँ पर स्थित है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई, राइट आंसर क्या होगा। जिसने भी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है उन सबसे रिक्वेस्ट है एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक कर दें। और मैंने सोचा कि आज मैं क्लास में अब ज़्यादा बार नहीं कहूँगा, क्योंकि आप सबको अपनी जिम्मेदारी पता है कि अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो आपका भी फर्ज बनता है कि क्लास को लाइक तो कर ही दिया करें। जो भी प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। देखो चिल्का झील जो है ये कहाँ स्थित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जो भी प्यारे भाई बहन बताना है कि उत्तरी सरकार तट पर, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका भाई ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है माय डियर फ्रेंड्स कि यहाँ पर कि भारत के किस राज्य में फुलर झील स्थित है? भारत के किस राज्य में फुलर झील स्थित है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 27 का बता रहे हैं यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश में, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। In which Indian state is the Wular lake located, इसका राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन आपके सामने, यहाँ पर देख लीजिए कि निम्नलिखित में से किसको रहस्यमयी झील कहा जाता है। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है माय डियर फ्रेंड्स, याद रखिएगा क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसको रहस्यमयी झील कहा जाता है, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 28 का बता रहे हैं कि रूपकुंड झील बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। रूपकुंड झील जो है ये गाइस इसे रहस्यमयी झील भी कहा जाता है। इंग्लिश वाले इंग्लिश में अपने क्वेश्चन देखा करेंगे।
अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है कि भारत में, थोड़ा मैं ऊपर कर लूँ तब देखो, भारत में निम्न झीलों में से कौन जम्मू एवं कश्मीर में अवस्थित है? जम्मू एवं कश्मीर में कौन सी झील है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि अंचार झील बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंचार झील जो है ये जम्मू कश्मीर में है मेरे फ्रेंड्स, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बर्फ से ढकी झील घेपन जो है ये कहाँ स्थित है? बर्फ से ढकी झील घेपन जो है ये कहाँ स्थित है? The snow capped lake Ghepan is located at, इसका आंसर देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी। बिल्कुल सही है हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही बता रहे हैं, हिमाचल प्रदेश में माय डियर फ्रेंड्स जो बर्फ से ढकी घेपन झील है ना, ये गाइस कहाँ है? याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। अगला है कि निम्नलिखित में से, थोड़ा मैं पहले ऊपर कर लूँ उसके बाद बताएंगे, निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता? निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता? राइट आंसर हो जाएगा, जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि पी एल आर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पी एल आर जो है ये निर्धारित नहीं किया जाता है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि मौद्रिक नीति का निर्माण भारत में कौन करता है? मौद्रिक नीति का निर्माण भारत में कौन करता है? इसका आंसर बताएंगे who makes monetary policy in India. फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही बता रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहने का मतलब है आरबीआई। आरबीआई यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन एक रेपो दर को नियमित करता है? निम्नलिखित में से कौन एक रेपो दर को नियमित करता है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन भले ही टफ है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है। राइट आंसर हो जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, कहने का मतलब है भारतीय रिजर्व बैंक या फिर आरबीआई जो है ये रेपो दर को नियमित करता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा माय फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर बताएंगे बताएंगे कि भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? केटू, गॉडविन ऑस्टिन, कंचनजंगा, नंदा देवी या फिर एवरेस्ट। फटाफट आंसर देंगे, बताएंगे कि भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है। देखो अगर आपसे कहा जाएगा भारत की, तो याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई, भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो क्या है? K two Godwin Austen, K two Godwin Austen. लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो वो आपका हो जाएगा माउंट एवरेस्ट, ठीक है, तो आपका माउंट एवरेस्ट होगा। लेकिन अगर आपसे कहा जाए भारत की केवल, तो याद रखिएगा भारत की जो सर्वोच्च चोटी है वो K two Godwin Austen. Option A आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है। अगर आप इसी हौसले के साथ, इसी जज्बे के साथ पढ़ते रहेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर आपके अंदर इसी प्रकार से ऊर्जा रहेगी तो आपकी ये ऊर्जा गाइस व्यर्थ नहीं जाने वाली है, आपको वर्दी दिलाकर ही मानेगी। मेरे कहने का मतलब है अगर आप लगातार मेहनत करते रहेंगे, दिन रात एक करके पढ़ाई करेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप सबको वर्दी मिल जाए, क्योंकि हम आपके लिए पूरी तरीके से तन मन धन से लगे हुए हैं ताकि आप सबका सपना पूरा हो जाए, आप सबको वर्दी मिल जाए। और हमारी यही कोशिश है, हमारा एक ही भी गाइस यहाँ पर टारगेट है जो मेरा है वह है आप सबको वर्दी मिले। और मैंने आज तक किसी भी कोई भी बच्चे से मैंने पैसे नहीं लिए हैं और मेरा यही मकसद है कि किसी भी बच्चे से कोई भी पैसे नहीं लिए जाएंगे। आप सबको जो कुछ भी दिया जाएगा बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। पीडीएफ आपको फ्री में दी जाती है, टेस्ट भी आपको फ्री में दिया जाता है, जो कि आपका टेस्ट अब बीस फरवरी को होगा, आप सबको पता होगा ना। और मैं आपको बता दूं गाइज यहाँ पर कि इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, जो क्या exam guruji by Arvind sir के नाम से बना हुआ है, आप वहाँ पर जाकर के सर्च कर लीजिएगा। ओके, तो गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा मेरे पेरेंट्स ऑप्शन ए राजस्थान में। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, यहाँ पर थोड़ा सा मैं ऊपर कर लूँ, हाँ अब बताओ कि गौरालाटा चोटी किस पार्ट में स्थित है। गौरालाटा चोटी जो है ये किस पार्ट में स्थित है, फटाफट आंसर देंगे। बिल्कुल सही है सामरी पार्ट, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सामरी पार्ट आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वह कौन सी पर्वत श्रेणी है। कुल्लू घाटी जो है वह जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वह कौन सी पर्वत श्रेणी है। चलो हिंदी में ही देख लो गाइस यहाँ पर, तो बिल्कुल सही है। जो भी प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का बता रहे हैं यहाँ पर धौलाधार व पीर पंजाल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत के राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय कहाँ है। भारत के राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय कहाँ है, यानी where is the headquarters of National Stock Exchange of India. फटाफट आंसर बताएंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बिल्कुल सही है, लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए मुंबई। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं मुंबई, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि National Stock Exchange of India का प्रवर्तक है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
National stock exchange of India के प्रवर्तक हैं? कहने का मतलब है the promoter of National Stock Exchange of India कौन है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चालीस का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि भारतीय स्टेट बैंक भी है, एलआईसी और जीआईसी भी है और आईडीबीआई भी है। कहने का मतलब है यहाँ पर ऑप्शन डी यानी ऑल ऑफ the above बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। माय डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना है। कहने का मतलब है आकाश में नीला रंग जो है ये किस कारण से प्रदर्शित होता है? बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। यानी यहाँ पर बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल लगभग सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी प्रकीर्णन। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर स्कैटरिंग जो है ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है कि इंद्रधनुष किस कारण से बनता है, इसका आंसर बताएंगे इंद्रधनुष जो है ये किस कारण से बनता है। बिल्कुल सही है, अपवर्तन और परावर्तन की घटना के कारण से इंद्रधनुष बनता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इंद्रधनुष जो है ये एक प्रकार का प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है, याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई, यह भी आपसे पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा इंद्रधनुष एक प्रकार का प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। तो यहाँ पर मैंने जीके से संबंधित क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है, दो क्वेश्चन फिजिक्स के भी आ गए थे, तो मैंने गाइस यहाँ पर जीके संबंधित क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। आप सबको बता दें गाइस कि आप सबके लिए हिंदी की क्लास जो है ये शाम छः बजे लाई जाती है, शाम साढ़े सात बजे आपको जीके प्लस साइंस की क्लास मिलती है, सुबह दस बजे आपको रीजनिंग की क्लास मिलती है, शाम और दोपहर साढ़े बारह बजे आपको मैथ की क्लास मिलती है। सारी क्लास की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर दी जाती है। अगर आपको लगता है कि हम आपके लिए जी जान लगाकर मेहनत करें तो आप भी निश्चिंत रहिए, आपको वर्दी मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख लो, आए हो निभाने जब किरदार जमी पर, तो कुछ ऐसा कर चलो कि जमाना मिसाल दे। कहने का मतलब है कि आप सब यहाँ पर एक किरदार हो और ऐसा किरदार निभाओ कि गाइस आप तक आपको हर बच्चा हर व्यक्ति याद रखे कि हाँ भाई उसके कस बनो जैसा वो था, ठीक है। तो आप सब ऐसा गाइस काम करो कि आप सबको याद करें सभी लोग। अब आपके अंदर जो कुछ भी मोटिवेशन है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपके लिए अंदर ऊर्जा भरने की हर संभव कोशिश करता रहता हूँ। अगर आपके अंदर ऊर्जा नहीं आता है ना, अगर आपके अंदर मोटिवेशन नहीं आता है ना, तो आप अपने माता पिता को एक बार देख लीजिए, मोटिवेशन आपके अंदर खुद ब खुद आ जाएगा, वर्दी पाने की चाहत आपके अंदर खुद ब खुद आ जाएगी। अब आइए गाइस हम बढ़ते हैं फिजिक्स क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन, विक्षेपण के अंतर्गत प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिक होता है? बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। विक्षेपण के अंतर्गत प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिकतम होता है? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन। जिसने भी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे।
तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका वायलेट रंग यानी कि बैगनी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन बैगनी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर होगा, गलती मत करो, लाल रंग नहीं होगा भाई, बैगनी यहाँ पर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए चश्मे में प्रयुक्त किया जाता है। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाएगा? निकट दृष्टि दोष जो है गाइस, इसमें होता है कि निकट की वस्तुएँ तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन दूर की वस्तुएँ स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं। ये बिल्कुल विपरीत होता है। और दूर दृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तुएँ तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन नज़दीक की वस्तुएँ स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं। तो निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाएगा? याद रखिएगा अवतल लेंस, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। और दूर दृष्टि दोष के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है मेरे प्यारे भाई? उत्तल लेंस का प्रयोग दूर दृष्टि दोष के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा निम्न में से किस कारण से करता है? कहने का मतलब है कि एक उपग्रह है जो अपने कक्षा में लगातार निरंतर पृथ्वी का चक्कर लगाता रहता है, इसका कारण क्या है? गुरुत्वाकर्षण कल बल या फिर इसकी कमी, मतलब ये हुआ कि गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण बल के कारण या फिर गुरुत्वाकर्षण बल की कमी के कारण या फिर इनमें कोई अन्य बल लगता है या फिर अपकेंद्रीय बल के कारण या केंद्राभिमुखी बल के कारण। तो जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर केंद्राभिमुखी बल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि एक लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? अगर आप लिफ्ट में बैठे हुए हो तो आपका अपना भार जो है ये कब मालूम अधिक पड़ेगा? कहने का मतलब है कि अधिक जो है वो भार आपको कब लगेगा। बिल्कुल सही है हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। तो देखो यहाँ पर जब लिफ्ट जो है वो त्वरित गति से ऊपर जा रही हो, ठीक है, लिफ्ट जो है वो त्वरित गति से जब ऊपर जा रही होगी तब आपको अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा। कहने का मतलब है यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि फैथोमीटर का उपयोग किसे मापने में किया जाता है। देखो मैं आप सबको बता दूँ, याद रखिएगा गाइस, कल, कल यानी कि 15 फरवरी, याद रखिएगा 15 फरवरी शाम साढ़े सात बजे जिस समय आज आपकी क्लास स्टार्ट हुई है, इसमें हम गाइस इतिहास को पूरी तरीके से खल्लास कर देने वाले हैं, यानी इतिहास से संबंधित आपके सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर देंगे। बहुत कठिन कठिन क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, लेकिन हाँ जो कठिन है ना वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई। फैथोमीटर का उपयोग जो है ये किसे मापने के लिए किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बिल्कुल सही है, समुद्र की गहराई, समुद्र की गहराई मापने के लिए फैथोमीटर का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे प्यारे भाई कि एक साइकिल की गति पर क्या प्रभाव पड़ेगा जब वह एक खुरदरी सतह पर चलती है। कहने का मतलब है अगर आप साइकिल चला रहे हैं और अगर आपकी साइकिल खुरदरी सतह पर चलेगी तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताएंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या होगा। लगभग लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही बता रहे हैं। देखो जब खुरदरी होगी तो वहां पर गाइस घर्षण बल जो है वो कैसा होगा, बिल्कुल सही घटती है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी घटती है, यानी आपकी गति कैसे हो जाती है, घट जाती है, आप तेज साइकिल नहीं भगा सकते हैं। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि उत्तल लेंस का प्रयोग किसमें किया जाता है। पहला ऑप्शन है कि मानव नेत्र में उत्पन्न दृष्टि दोष को दूर करने के लिए, या फिर आपको यहाँ पर यह भी ऑप्शन दिया जा सकता है कि मानव नेत्र में उत्पन्न दूर दृष्टि दोष को उत्पन्न करने के लिए, ये भी आप सही है, दूर करने के लिए। इसके बाद लिखा गया है दूरदर्शी, इसके बाद लिखा गया है सूक्ष्मदर्शी। इन दोनों में उत्तल लेंस का ही प्रयोग किया जाता है मेरे प्यारे भाई, याद रखिएगा। तो कहने का मतलब है कि इनमें से जो तीनों ऑप्शन दिए गए हैं इन तीनों में प्रयोग किया जाता है उत्तल लेंस का। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी में। अगला क्वेश्चन है कि लेंस की फोकस दूरी अधिकतम होती है, बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। लेंस की फोकस दूरी अधिकतम है हरे रंग के लिए, लाल रंग के लिए, पीले रंग के लिए या फिर बैंगनी रंग के लिए। बिल्कुल सही है हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं, लगभग सही आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है। राइट आंसर हो जाएगा लाल रंग के लिए, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण नहीं है। कहने का मतलब है यहाँ पर प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण क्या है, क्या नहीं है। देखो सितारों के टिमटिमाते का प्रभाव, देखो प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही जो तारे होते हैं वो टिमटिमाते हैं, ये भी सही है। मृग मरीचिका जो होता है वो भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही होता है। माध्यम से गुजरते समय प्रकाश का झुकना, ये भी गाइस प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही होता है। लेकिन पार्श्व उल्टा जो है इसमें प्रकाश के अपवर्तन का कुछ भी मतलब नहीं है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है। लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है। लोलक का आवर्तकाल कितना होता है आप सबको पता होगा, याद रखिएगा दो सेकंड लोलक का आवर्तकाल होता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रखिएगा। बताएंगे इसका सही आंसर क्या होगा। लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है, द्रव्यमान के ऊपर या फिर लंबाई के ऊपर, समय के ऊपर या फिर तापमान के ऊपर। राइट आंसर हो जाएगा वो उसके लेंथ के ऊपर डिपेंड करेगी। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा उसकी लंबाई के ऊपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि एक लकड़ी के चम्मच को एक कप आइसक्रीम में डुबोया जाता है, फिर उसका दूसरा छोर, मतलब ये हुआ कि एक लकड़ी के चम्मच को एक कप आइसक्रीम में, आप एक आइसक्रीम लिए हो और उसमें एक लकड़ी के चम्मच को अगर डुबोया जाएगा तो उस लकड़ी के चम्मच पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ठंडा नहीं होता है, बताएंगे ठंडा नहीं होता है, या फिर चालन की प्रक्रिया से ठंडा हो जाता है, या फिर संवहन की प्रक्रिया से ठंडा हो जाता है, या फिर विकिरण की प्रक्रिया से ठंडा हो जाता है। देखो अगर लग, आप लकड़ी के चम्मच को आइसक्रीम में डुबोते हो तो उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, मतलब वो ठंडा नहीं होता है, तो ठंडा नहीं होता है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक फायदम बराबर कितना होता है? एक फायदम बराबर कितना होता है? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है हमारे लगभग सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। जिसने वे भी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे। बड़ी मेहनत लगती है क्लास को लाने में, हम आपके लिए दिन रात एक करके मेहनत करें ताकि आप सबका सपना पूरा हो जाए। और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर आप इसी तरीके से पढ़ाई करते रहेंगे तो गाइस जो हमारा टारगेट है, जो हमारा लक्ष्य है कि आप सबका सपना पूरा हो, वो ज़रूर पूरा हो जाएगा। देखो एक फैदम जो है ये छः फीट के बराबर होता है मेरे प्यारे भाई, याद रखिएगा छः फीट आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि किलो हर्ट्ज एक इकाई है जो मापता है, कहने का मतलब है किलो हर्ट्ज जो है ये क्या मापता है। आपको ये भी पता होगा कि हर्ट्ज जो है, हर्ट्ज जो है, हर्ट्ज ये गाइस आवृत्ति का मात्रक होता है ना, आवृत्ति का मात्रक होता है। तो यहाँ पर आवृत्ति आपको किस ऑप्शन में नजर आ रहा है? विद्युत चुंबकीय रेडियो तरंग की आवृत्तियों को किलोहर्ट्ज में मापा जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको? ऑप्शन बी, विद्युत चुंबकीय रेडियो तरंग की आवृत्तियों को। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बी आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बार एक इकाई है, देखो बार आ गया बार, आप सबको पता होगा गाइस कि इसको अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में मान्य नहीं दिया गया है, हालांकि मान्य दिया गया पास्कल को, याद रखिएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, बार जो है ये वायुमंडलीय दबाव की एक इकाई है। राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तापमान केल्विन होता है, ऊष्मा जूल होता है, धारा एम्पियर होता है। अगला आपके सामने यहाँ पर कि ट्यूबलाइट में चोक का कार्य क्या होता है, ट्यूबलाइट में चोक का क्या कार्य होता है, बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। लगभग हमारे सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। राइट आंसर हो जाएगा समय के साथ वोल्टेज को बढ़ाने का कार्य। ट्यूबलाइट में चोक जो होता है, चोक ये समय के साथ वोल्टेज को बढ़ाने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि पूरक मात्रक उदाहरण है, कहने का मतलब है पूरक मात्रक का इसमें उदाहरण क्या होगा। आप सबको पता होगा गाइस कि पूरक मात्रक के लिए दो कोण बताए गए थे, स्टेरेडियन कोण और घन कोण। तो देखो यहाँ पर पूरक मात्रक जो है ये क्या है? ऑप्शन सी घन कोण। आपको ये भी पता होगा, मैंने आपको गाइस जब मात्रक से संबंधित वीडियो में बताया था कि तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है मूलभूत, एक होता है व्युत्पन्न और एक होता है पूरक। तो मैंने आपको वहाँ पर सारी डिटेल में जानकारी दी है, यहाँ पर मैं पूरे डिफाइन नहीं करूंगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी घनकोण। ओके, नेक्स्ट है कि प्रकाश वर्ष निम्न में से किस भौतिक राशि की इकाई है? मैंने हर एक लगभग वीडियो में ये क्वेश्चन लिया है, इसका क्या कारण है कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बिल्कुल सही है। प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी का मात्रक है मेरे प्यारे भाई। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या। अब देखो यहाँ पर न्यूनतम इकाई बात की गई है, याद रखिएगा क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि फर्मी मीटर बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कार्य करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? कार्य करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? फटाफट आंसर देंगे। कार्य करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? बिल्कुल सही है, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऊर्जा, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर आपके अंदर ऊर्जा है तभी आप कार्य कर सकते हैं। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहा जाता है, इसीलिए कार्य और ऊर्जा का जो मात्रक होता है वह होता है जूल, ठीक है, याद रखिएगा जूल जो है इसका मात्रक होता है। अगला है निम्नलिखित में से द्रव्यमान की इकाई नहीं है। ध्यान दीजिएगा नहीं है बात कर रहा है, गलती नहीं करेगा मेरा कोई भी भाई। देखो गाइस अगर कहा जाए यहाँ पर पाउंड जो है ये गाइस द्रव्यमान का F P S, F P S का मतलब क्या हुआ? फुट पाउंड सिस्टम। मतलब ये हुआ कि जो ब्रिटिश पद्धति है गाइस उसमें द्रव्यमान को पाउंड में मापा जाता था, तो यहाँ पर पाउंड जो है ये तो द्रव्यमान का मात्रक हो गया। इसके बाद आप देखिए डाइन, बिल्कुल डाइन जो है ये गाइस बल का सीजीएस पद्धति में मात्रक होता है, याद रखिएगा डाइन जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। डाइन जो है ये द्रव्यमान का मात्रक नहीं है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की फैराड किसका मात्रक है? फैराड जो है किसका मात्रक है? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि धारिता का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। न्यूटन प्रति किलोग्राम मात्रक है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि न्यूटन प्रति किलोग्राम जो है ये किसका मात्रक है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब यहाँ पर आप देख लो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑप्शन डी त्वरण का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है मेरे प्यारे भाई, शक्ति या सामर्थ्य राशि कौन सी है? मतलब ये हुआ कि शक्ति जो है ये किस प्रकार की राशि है। फटाफट आप आंसर इनका इसका आंसर बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएंगे, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? शक्ति या सामर्थ्य किस प्रकार की राशि है?
जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं यहाँ पर कि एक अदिश राशि है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किसका मात्रक न्यूटन है? वो आपको यहाँ पर बताना है न्यूटन जो है किसका मात्रक है, बल, विस्थापन, दूरी या फिर ऊर्जा। बिल्कुल सही है, जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि बल का जो मात्रक होता है वह न्यूटन होता है। ए आंसर जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से ताप की इकाई क्या है? फटाफट आंसर देंगे, राइट आंसर क्या होगा, ताप की इकाई क्या है? अब देखो मेरे प्यारे भाई, ताप की बताया गया, ताप की इकाई यहाँ पर सेल्सियस भी होती है, केल्विन भी होती है, फ़ारेनहाइट भी होती है। कहने का मतलब है यहाँ पर ऑप्शन डी ए सभी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये सभी जो है ये ताप की इकाइयाँ दी गई हैं, सेल्सियस, केल्विन और फ़ारेनहाइट, ये सारी ताप की इकाई हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन ही नहीं, एक क्वेश्चन और है भी इसके बाद, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? अब आप यहाँ भी मैं बता दूं कि स्पष्ट दृष्टि की जो अधिकतम दूरी अगर आपसे कहा जाएगा तो याद रखिएगा वो अनंत, लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि न्यूनतम तो याद रखिएगा 25 सेंटीमीटर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई, 25 सेंटीमीटर आपका कहने का मतलब है ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ए आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है। याद रखिएगा समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो है ये अनंत होती है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन था, राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी अनंत। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कहा जीके और साइंस से संबंधित क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। आप सबको याद रखना होगा 15 फरवरी खास होगा जिसमें पूरा भारतीय इतिहास खल्लास होगा। कहने का मतलब है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधारित हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं बिल्कुल बेहतरीन क्लास, जो कि मैराथन क्लास होगी आपकी गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। तो आप सभी प्यारे मित्र शाम साढ़े सात बजे पंद्रह फरवरी को जरूर आएंगे और अपने मित्र को भी लेकर आएंगे ताकि उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके। इस क्लास की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। जो भी प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार आए हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक जरूर कर देंगे। मिलते हैं दूसरे नई क्लास में, तब तक के लिए आप सबको धन्यवाद।